अब लोग का स्वागते और फाइनली इंडिया में आज पोको एक्स टू जो वो लॉच्छ हो चुका है जिहां इतने दिन से हम इसका वेट करते तो आज हमारे पास आ चुका है मस्ट आप देखेंगे काला सा डबा है और एक्स टू यहाँ पर लिका है एनिवेज इंडिया में आपको तीन अलग अलग वेरिंट्स मिलते है जो बेस है वो 664 है उसके बाद 6128 और एक हाईर वेरिंट है 8256 है प्राइस जो भी होगी मैं आपको डिस्क्रिप्शन कमेंड़ कर दूँगा उमीद करते कि प्राइस काफी अग्रेसिव हो क्योंकि पोको से हमें यही एक्सपेक्टेशन है और यह है पोको का एक्स टू जी हां यह रेडमी के 30 का रिब्रैंड है बस यहाँ पर पोको की ब्रैंडिंग है और थोड़ी बद और आपको चीज़ी मिलते है ल लेकिन अगर गौर से देखते हैं दोस्तों तो इसमें कुछ लोगों के नाम लिखे हुए और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट की बात करता हूँ तो यह वो सारे लोग है दोस्तों इसमें कुछ इंपोर्टन लोग भी है फैंस भी है जिन्होंने पोको एफफन बनाने के वो एक तम जकास फिनिक्स रेड वाला है आपको एक ब्लू और वॉयलिट कलर में भी मिलेगा 6120G वाला वेरेंट है मेड इंडिया यहापर लिखा है और नीचे की दरफ दोस्तों अगर मैं सार वेल्यू की बात करता हूँ जोकि ऊपर लिखा है है एट के लिए 1.08 वाट्स पर किलोग्राम है यह थोड़ा सा ज्यादा है और बॉड़ी के लिए 0.62 वाट्स पर किलोग्राम है यह थोड़ा सा ठीक है तो यह ही है दोस्तों सारे इंफोर्मेशन फटामट से बॉक्स को ओपन करते है मैं आपको सारी टेकनिकल स्पैसिकेस भी दे रहता हूँ तो आपको जो फोन है वो बहुत ही जाड़ा टॉल है और साथ में दोस्तों आपको जो स्क्रीन टुबाडर इसु मिलता है वो भी बहुत इंप्रेसिव है आपको 91% स्क्रीन टुबाडर इसु मिलता है यानि कि जब भी आप वीडियो जीखते आप गेम खिलते तो जो आपका experience ह वो बहुत ही कमाल का होगा अब IPS डिस्प्ले तो मैं इसको आउड़र में लेके गया था और आउड़र जो विजिबिलिटी थी वो बहुत इंप्रेसिव थी तो मुझे वहाँ पर कोई इस्यू नहीं आता साथ में विसे आपको Gorilla Glass 5 की protection मिलती इसका मतलब जो डिस्प्ले है वो आपका काफी protected रहेगा लेकिन सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इसके डिस्प्ले का यह है दोस्तों कि आपको इसमें 120 Hz refresh rate मिलता है इस प्राइस पर कोई भी ऐसी कंपनी नहीं कोई भी ऐसा फोन नहीं जो आपको इस तरगी की refresh rate के साथ मिलता है और इसका फाइदा ही है दोस्तों कि आपको इसके अंदर जो smoothness मिलती है जब आप इसको use करते है इसके interface में आप app open close करते है तो वो बहुत ही जादा smooth और fast होता है तो आपको मुझे नहीं लगता कि 60 Hz पर जाना पड़ेगा यह ओवस्ते एक powerful gaming processor है 8NM पर है 2.2 GHz पर है Arduino 618 वाल आपको GPU मिलता है अब यहाँ पर इसका जो GPU है दोस्तों यह जो snapdragon 730G है ना यह 730 से GPU के मामले में आपको 15% better मिलता है और साथ में snapdragon elite gaming feature मिलता है और जो AI यह भी इसमें आपको काफी बढ़िया मिलता है अब मैंने यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे games खेले थे इसमें पहले भी इसमें भी मैंने ट्राइ किया PUBG वगरा तो सब कुछ बढ़िया चलता है high graphics में आप अच्छे से खेल सकते हैं कोई भी आपको lag या fame drops वगरा यहाँ पर नहीं मिलेगा उसके अलाबा पीछे की तरफ द 4K HDR वीडियो शूट कर सकते हैं आपको dedicated night port मिलता है AI का support है super slow motion 960 पिस में आप वीडियो शूट कर सकते हैं उसके अलाबा दोस्तों आपको 8MP का ultrawide sensor मिलता है 2MP का depth और 2MP का macro मिलता है सामने की तरफ दोस्तों आपको obviously dual पंचोले तबको यहाँ पर dual selfie मिलती है 20MP का primary F2.0 का aperture पर है portrait beauty यहाँ पर है और 2MP का आपको additionally depth sensor भी provide किया गया है वैसे दोस्तों आपको 45,000 mm की battery मिलती है which is really impressive और साथ में आपको 27W का fast charger उना ने box में provide किया है यहाँ पर POCO ऐसा claim करता है कि आप 25 मिनिट में 40% अपने phone को charge कर सकते हैं और almost 1 गंटे के आसपस आपका phone full charge हो जाएग देखना क्योंकि obviously यह उसका एक rebrand version ही है इसलिए उसमें कुछ फरक आपको नहीं मिलेगा anyways दोस्तों यह थे इसके full features, full specs आपको बहुत ही दमदार मिलते अब box को हमने open कर दिया और आपको एक छोटा सा पीला box मिलता है जिसमें SIM ejector पीन आप देखेंगे यहाँ पर लगी हु लग रहा है क्या बात है बहुत ही बढ़िया लग रहा है दोस्तों especially अगर आप पर्चेस करेंगे तो red वाला ही लेना वह आपको बहुत ही बढ़िया मिलता है और यहाँ पर दोस्तों पीछे की तरफ आपको glass back मिलता है इसके ओपर Gorilla Glass 5 के आपको protection मिलते है और obviously यह Redmi K30 से ही मिलता है जो आप देखेंगे एकदम same to same आपको पीछे की तरफ से कुछ वैसे ही मिलता है यह वैसे दोस्तों आपको 208 gram का मिलता है और 8.8 mm की थिकनेस पर मिलता है तो यह थोड़ा सा बलकी है और थोड़ा सा आपको चौड़ा भी मिलता है क्योंकि obviously इसमें बड़ी सी अब भी मिलता है जो आप देखेंगे यहां पर है तो हाँ बस यहीं दोस्तों आपको सारे box content मिलते है अब फड़ा बटसे हमाते हमारे phone की तरफ तो यहां में दुस्तों हमाते हमारे phone की तरफ और अगर में फिजिकल और की बात करो तो नीचे दुस्तों आपको type C port मिलता है माइक होल, speaker, outpen और 3.5mm jack मिलता है लेफ में दोस्तों आपको यहां पर symptom मिलती है लेकिन unfortunately यहां पर आपको सिफ hybrid slot मिलता है आपको dedicated slot नहीं मिलता है मैं उमीद कर रहा था कि यह अगर dedicated slot के साथ में आता तो बढ़िया होता था लेकिन anyways right में दोस्तों आपको power button मिलता है और obviously उसी में आपको इसमें fingerprint scanner embedded मिलता है यानि कि side mounted आपको fingerprint scanner मिलता है और उपर की तरफ आपको volume up and down की की मिलती है उपर देखेंगे दोस्तों thankfully आपको IR blaster मिलता है और साथ में secondary mic hole भी मिलता है तो यहां पर दोस्तों आते हैं हमारे phone की तरफ और आप देखेंगे क्या बात है बह Android 10 आपको मिलता है out of the box और यह MIUI 11 पर बेश्ट है और साथ में दोस्तों आपको Poco launcher इसमें मिलता है तो obviously Poco की phones में पता है Poco launcher चलते हो आप देखेंगे आपको यहां पर इस तरगी का app draw में मिलता है और वो सारे Poco launcher की features मिलते है जिसका आप खुब फायदा उठा सकते है उसक अगर आप राइट यह तो आप अपने थम को इस तरीके से सेट करके unlock कर सकते है तो अगर आप टच रखते तो कभी-कभी गलती से टच हो जाएगा प्रेस बढ़िया रहेगा क्यों आपको प्रेस करना है और जब जाकि वो unlock होगा तो यह एक बढ़िया feature आपको मिलता है वै Amazon, Netflix के HD contents stream कर सकते है और Camera 2 API यानि की Google Cam का भी support मिलता है तो future में आप उसका भी फाइदा उठा सकते है इसमें वैसे दोस्तों आपको UFS 2.1 के storage का support मिलता है और LPDDR 4X वाले RAM का भी support मिलता है P2i coating भी लगी हुई है तो अगर गलती से पानी की छीटे वगरा उड़ जाते है तो आप देखेंगे काफी बढ़िया सा है और जो बेसे दोस्तों आपको वो भी यहापर काफी बढ़िया मिलता है अब यहापर फाइनले दोस्तों बात करते है इसकी camera की जहां पर इसका camera दोस्तों बहुत impressive है काफी सारे आपको features यहापर मिलते है ऊपर आपको Macro AI HDR वगरे की option मिलते हैं और यहापर दोस्तों आपको ultrawide का और यहापर 2X वाला भी आपको option दिया गया है और दोस्तों 64 Megapixel का आपको dedicated यहापर mode मिलता है और साथ में portrait, night, panorama, pro वगरा मिलते हैं लेकिन वीडियो में दोस्तों थोड़े बहुत आपको नए features मिलते है आपको इसमें vlog mode वाल यहापर मिलती है उसके अलावा आपको track moving object वाला भी आपको feature मिलता है आप देखिए इसमें में tap करता हो अगर कोई भी object पे में highlight करता हो इस तरह के से तो वो automatically detect कर लेगा और वो अपने हिसाब से move करेगा तो यह भी बढ़िया चीज है वीडियो में भी आपको macro का support मिलता है और आप यहापर 4K HDR वीडियो शूट कर सकते हैं 960 पिस में आप slow motion निकाल सकते हैं तो बहुत सारे features दोस्तों की camera में मिलते हैं एक dedicate video बनाऊँगा आप उसके लिए stay tune करना लेगिन जब तक दो screen पर अगर आप samples देखते हैं तो आपको बहुत ही कमाल की pictures यहापर मिलती है obviously son निका latest sensor है तो no doubt जो colors आपको मिलते हैं वो एकदम natural है जो brightness है जो details है वो सब कुछ आपको बढ़िया मिलता है इसका जो edge detection है वो भी बहुत ही जादा impressive था अगर human portrait shots देखते हैं दोस्तों तो बहुत ही कमाल की आपको human portrait shots मिलते हैं यह सब कुछ इसने बहुत ही बढ़िया तर करें दोस्तों तो आप देखेंगे जो dynamic range वीडियो में वो भी काफी कमाल का निकल कर आया और जो stabilization है दोस्तों वो भी बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पर मिल जाती है नाइट की बात करेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर इसमें dedicated night mode मिलता है तो काफी बढ़िया यहा बुके करता है उसमें help करता है तो जो edge detection है वो आपको यहाँ पर काफी कमाल का मिलता है तो यह दोस्तों Poco X2 जो आपको कुछ इस तरह के मिलता है yes it is a rebrand version of Chinese Redmi K30 4G variant अब जब मिल रहा है Poco की रूप में तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई problem होगी और जैसी कि मैंने पहल पूशन कमेंड में दाल दूँगा विडियो पसने हैं कि दोस्तों लाइक करना मिलते हैं आप से एक लिए विडियो में किने विडियो के साथ तिल रिए ग्रेट डे एंड ऑल्वेस कीप स्माइलिंग